इसकॉर्ट्स के और जो उनका पर्चेजिंग प्राइस है वो 604 का है और स्टॉक सारे 400 के आसपास ट्रेड कर रहा है भी बताइए मैं यूरेज जी इनफाक्ट अपने 52 हफतों की उपरी सरों से कंपेर करें तो 50% नीचे औरड़ी ये शेर आ चुका है अब इनको करना क्या च थी पर यह साल I think because of late harvesting, late monsoon onset कहीं नहीं कि दबाओ पड़ा है in terms of volume growth ये तिमाई के numbers बे अत्मी encouraging नहीं थे except for railways I think काफी segments, farm equipment segment हो या construction वाला segment on the industrial part इने disappoint किया volume से लेके price तक तो I think थोड़ी निराज जनक performance और एक quarter तक रह सकती है दो quarters तक पड़ा इंका अकर long term कफ यह हो है तो थोड़ा समय इनको बिल्कुल देना पड़ेगा अगर ये stock और तूटा है तो शायद ये average कर सकते है लिए he can hold out पड़ थोड़ा लंबाई समय देना पड़ेगा in terms of अजन work out हुआ तो जरूर आगे बढ़ेंगे अब ये बताइए Tata जुड़ा हुआ है नाम इसलिए hold रखें नीचे खरीदते रहें या फिर कोई और रणनेती होनी चाहिए प्रोसेसे हैं चाइनीज मार्केट कब सुदरेगा कैसे सुदरेगा पी इनिवेस्टर आएगा नहीं आएगा इस पर निर्भर करता है दूसरा इतिंग जो इनकी कोर केपेक्स प्लान जे और जो कोर ऑपरेटिंग फ्लोज अगर पिछले बित्तवरश किया इतिंग बिलियन पाउंज किया इतिंग लॉसस बुक किये थे और अगें देगा इनकी दो नहीं लॉंचेस्ट आपी सक्सेस्फुल रहे हैं पर अगें इतिंग दी मार्केट इसल्पाइट इंग जो डीजल ट्रांसमिशन नॉम्स हैं इमिशन नॉम्स यॉर्पिन मार्केट को यू बैंक ने बहतरी नतीजे दिये या पाइपिंग कंपनी जो वाटर पाइप कंपनी यह अच्छे जिविले हो सकते हैं अगर आपका एक से दो सब्सक्राइब हो ठीक है रिश्मा शर्मा ने सवाल भीजा है और बंधन बैंक पर इनका सवाल है और आर्बिल बैंक पर बंधन अब करना क्या है इनको नीचे के भावों की बाइंग तो है बट स्टॉक्स लगातार गिर रहे हैं इस्पेशली आर्बिल बैंक तो व्यू डिटर्माइन करना पड़े का देपाली जी क्योंकि आर्बिल बैंक के अगरे में बात को जैसे मैनेजमेंट एक आइडिन्स लिया है क्रेट कॉस 25 से 35 बिब्स बढ़ सकती आइसेट कॉलिटी पर दबाव आ सकता है आज जैसे वहर के बाहर आए कि 174 करोड के I think CCD की डेट की तरफ एक्सपोजर है और थोड़े स्लिपज़ बढ़ सकते हैं तो I think ये सारे कारणों के विज़े से RBL Bank अच्छा कासा तूटा हुआ है पर I think over a period of time management की ये भी ये I think एक confidence है कि over the next 2-3 quarters things stabilize हो जाएंगे So I think एक hold के रन्नी तिमहाँ पर रख सकते हैं looking at the buying price only Bandhan Bank again clearly I think जो numbers आये थे एक good set of numbers जो NIMS spread जे मैंटेन कर रहे है साढ़े नौ 10 प्रतीशत के आसपार जो इनकी borrowing mix at this point of time और expectations जो है in terms of lending and disbursements specifically tier 3, tier 4 town along with a very very strong check asset quality पे शायद ये premium multiples justify कर पाता है So looking at again the buying price hold की रन्ने जीती रख सकते हैं Hold का view रखे ये suggestion है एक साथ कुमावत का एहमदाबाद से lemon tree hotel ये stock है इनके पास 200 shares है और जो purchasing price है वो 76 का है stock 58 पर आचुका है बताईए क्या करना चाहिए मैयूरेश lemon tree hotel पर अगर और गिरता है तो मेरे सब से I think you can average and add on clear disclaimer ये stock मेरे funds में है जो I think रणनीती है management के I think जो नए इनके property school के आ रही है वहाँ पर I think एक एक जो incremental cash flow आएगा over the next few quarters should be good utilization levels काफी अच्छा है अगर ED2 की के हम बात करें I think that has shown signs of improvement और जैसे कपेक्स कर रहे हैं constraint way मैं not leveraging or over leveraging their balance sheet और जैसे इनकी properties I think on stream आते जाएंगे फोड़ा gestation period बिल्कुल देना पड़ता है but again I think utilization levels improving overall demand supply dynamics in favor of hotel players specifically organized players के साथ और इनके तीन वारेटी के होटेल है premium, semi-premium और economy I think it caters to all the audiences in the economy at large so I think मैं काफी positive stock पे decline अगर और जाथ होता है तो बिल्कुल average के लिए सकते हैं hold करने के सलाह है नीचे मिले तो और खरीद भी सकते हैं बायो कॉन 300 रुपे की बाइंग है stock 52 के लगातार लोस बना रहा है बताए मैं उरेश बायो कॉन में क्या करें थोड़ा और add कर लेके इन लेविस पर या पर जो holding है उसी को रखें अब तक तो hold कर सकते हैं अगर और तूटता है तो बिल्कुल आट किया जा सकता है इनका जो कोर पोटफोलिया है bio-similars का I think जो ब्लॉगबस्टर ड्रग इनके पास था ट्रांस्टिसुबाब, पेग्फिल्टरास्टिम, अडलिमुबाब I think ये सारे ड्रग्स के जो पोटेंशल वैली और जो इंफ्लेक्शन पॉइंग्स में आ सकता है FI 21 के बाद, I think significant आसर था इसलिए ये earnings recovery जो है ये चार कॉटर बाद balance sheet पे दिखेगी at the same time I think जो इनके में मलेशन फिसलिटी पे एक observation जायत है जो केपेक्स है, जो higher level of depreciation रिपोर्ट कर रहे हैं और जो बाकी की profile है इनकी small molecules की research and development से I think which is again a very very healthy business I think ये सारे बिजनसे support करेंगी overall earnings को तो मेरे कहल सी yes, I think फिलाल hold कर सकते है अगर और crack होता है with the market शायद वो time का add कर ले तो उससे आपकी impact cost कम और hold करें for the next one and a half to year ठीक है, लंबी अवदी का view है तो चिंता मत किजिए कंपनी बहतर है, hold रखें पोजिशन को नीचे मिले थोड़ा और तो खरीड लीजिए अंकेतीने का नजरिया है, डॉक्टर रेडीस पर मैयूरेश सौरपे क्यास-कास का नुकसान नको हो रहा है हर स्टॉक पर क्या करना चाहिए? शौर्ट तम तो मुझे बता नहीं पर तो बिल्कुल डिसरपाइंटिंटिंग पीए से थोड़े काम आये हैं इंडिन बिसनस प्रॉबबर रखेंगे जो आडे एंडिक्स पेंडिचर है यह शाइड डिले होता है और इसके मिझे साइधिंग जो एक एपीएस की अनुमान है वह शाइड डिले होता है विकॉज यह शौर्ट टर्म यू मेरे कहल साइधिंग अगर कोई भी उच्छान मिल गयाता है यह लंबा व्यू है जो अगर होगा तो मेरे इसाब से होल्ड करना चाहिए क्योंकि जो बीएस सिक्स के चेंजिस है MNM प्रॉबबली गैस अफेक्टेट तो मोस क्योंकि डीजल विरेंट इनके सबसे ज़ादा है तो जो प्राइस इंक्रीस और कॉश्फू से हो सकती है तो मैक्सिमूम हो सकती है और MNM अगरे इनके पेट्रोल वेरेंस के तरफ एशिफ्ट हो रहे हैं और जो जो एटिंग एक लॉजिकल मूव है I think that should pay dividends in the long run. Second, I think that farm equipment का business है, again, I think, जैसे Scott's case में था, I think, महापस लोड़ान बिल्कुल विटनेस किया जा रहा है, और होप है कि I think अगले वर्ष या राभी सीजन, if it turns out to be successful, महापे तोड़ी रिकवरी आसकती है, and there is a value of investment of its subsidies as well, जो I think significantly contribute करती है. तो hold की रण भी थी उनी की M&M SBI के लिए, they have reset their MCR rates, so कहीना कि I think market को धर है, I think NIMSprits पे क्या प्रभाव पड़ेगा, but again, I think our own expectations are that it's a very-very strong franchise, जो इस भी watch list है, अच्छी का से recognition हो गई है, provisioning अच्छा हो गया, NCLT1, NCLT2 cases को लेके, stressed accounts को लेके भी, I think they have given enough amount of disclosures, और looking at its balance sheet size, और यो विले कर रहे हैं, या विले हो चुका है, I think the worst is probably over in terms of kasa accretion as well, जो I think एक degrowth साबित हो सकता था पिछे कुछ कॉर्टस में, but I think that's showing a steady growth as well, price to adjusted book पे रिजनी पे रिजनी प्राइस्ट है, again, I think the value of sub-series are quite significant, तो होल की रान्मी की SBI में भी आप रख सकते हैं,